हेलो स्टुडेंट्स, आज हम बात करेंगे एक्ट ओफ सैटलमेंट और पीट्स इंडिया एक्ट के बारे में जैसा आप सभी पता है कि 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट लाये गया जिसके कारण जो बंगाल के गवर्नर थे वारेन हैस्टिंग उनको बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया उनी के माद्यम से ही 1774 में सुप्रिम कोर्ट ओफ कॉलकटा की स्थापना हुई और जिसके पहले जज इंपे बने लेकिन 1774 के बाद से ही जो अधिकार अक्षेतर थे गवर्नर जनरल और सुप्रिम कोर्ट के जज गे इंपे के उनमें काफी मतबेद था इसलिए जो अंगरेजी सरकार थी जो स्टेम ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पारिटी की सरकार थी उन्हें विपक्ष की ओर से काफी दबाओ जहलना पड़ रहा था तो उसी को शांत करने के लिए एक्ट ओफ सेटलमेंट सन 1781 में लाया गया जिसके अंदर गवर्नर जन्रल एवं सुप्रेम कोर्ट के जज़ दोनों के 16 अधिकार को प्रिथक की लागया इसमें एक जांच कमेटी गटित भी की गई जिसके अनुसार जिसने निर्न लिया कि यह कमेटी गवर्नर जन्रल के अधिकारों और सुप्रेम कोर्ट के जज़ के अधिकारों के बीच में प्रिथिकन का काम करेगी लेकिन जब इस जांच कमेटी की रिपोर्ट आई तब ब्रिटेन में सत्ता का जो तकत था वो उलट चुका था यानि कि पहले कंजर्वेटिव पालिटी की सरकार थी जबकि अब ब्रिटेन में लेबर पालिटी की सरकार आ गई जिसकी वज़े से नोर्थ कुक को कुर्शी गवानी पड़ी और अगले प्रधानमत्री कौन मने विलियम पिट्स इनहीं कि अध्यक्षता में PITS India Act लाया गया क्योंकि इनका नाम William PITS था तो इसलिए PITS India Act बोला गया और इसमें सायूगी थे डुन्डास और फोकस इनहीं के दुआरा सरवपरथम जो Governor General था उसकी सक्तियों को सरवपरी किया गया यानि कि जब Governor General दुआरा कोई भी प्रस्ताव लाया जाता उसके अंदर वोटिंग होती थी तो उसके अंदर अगर बार बार प्रस्ताव गिर रहा था जिसके कारण Governor General कारिय करने में एसमर्थ हो रहा था लेकिन अभी Governor General को सरवपरी बनवा दिया गया और जो Governor General की परीशत थी वो केवल मतर सलाहकारी बनकर रह गई जो William Peats थे उन्होंने धारा नो का कठोड़ता से लागू किया धारा नो का अर्थ यह है कि जो छेत्रिय जो प्रांतिय गवर्नर है वो अपने हिसाब से आपातकालिन स्थिती में कानून बना सकते थी लेकिन लगातर हो रहे इनका दुर्प्योग के कारण जो British India है वो लगातर युदों में खिचा चला रहा था जिसके कारण कंपनी को काफी घाटा सेहन करना पड़ रहा था तो इसलिए धारानों को कठोरता से लागू किया गया अच्छा नीचे देखिए आप इस पीट सिंडिया एक्ट में एहस्तक शेप की नीती अपनाई गई यानि कि हमें भी किसी की राजा के विदेशी मामलों में नहीं पड़ना और हम अपना जो चेतर है उसका ज्यादा उस चेतर को बढ़ाना करके इसी के चेतर के उपर पहले कंट्रोल पूरी तरीके से करना होगा यानि कि हमें बारत में सामराज्य वाद की नीती छोड़नी हो कि जितना अधिकार शेतर हमारे कंट्रोल में है उसी को रखना होगा अनावश्य क्यूदों पर रोक लगा दी गई अभी चुपिट सिट्राइक था उसके अंदर साशन विवस्था में काफी बड़े पैमाने पर बदलाव किये गई ब्रिटेन के समराट की दिख्ष्टा में बोर्ड ओफ कंट्रोल बनाया गया जो कमपनी के सैनिक एसैनिक परशाशनिक और राजशों के मामले देखता था इस बोर्ड ओफ कंट्रोल का सदस्य है भारत का राजशाशचीव जो इंगलेंड की पार्लियामेंट में बैठते थे इंगलेंड का वितमंत्री और चार अन्य सदस्यों को बनाया गया खुल मिलाकर इनकी संक्या छे हुई और चार अन्य सदस्यों में से तीन सदस्यों का जो मीटिंग होती थी उसमें उपस्तित रहना आवशक था यानि की बोर्ड ऑफ कंट्रोल मेंटिंग के लिए पांच सदस्यों का उपस्तित रहना आवशक था और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है उसका वेतन भारत की संचित निधी से दिया जाता था यानि की भारत के उपर ही कंट्रोल कर रहे हैं लेकिन नागरिक कहां के हैं ब्रीटेन के हैं और भारत के उपर ही शाषन कर रहे हैं नागरिक ब्रीटेन के हैं सचियों कहां के हैं वो भी ब्रीटेन के हैं ब्रीटेन के सांसद है और जो क्राउन है वो भी ब्रीटेन का लेकि उसको कम्पनी पर स्थापित करना और कम्पनी को डारेक्शन देना और यह सब किसके इशारे पर हो रहा था ब्रिटेन के समराठ के यानिगी ब्रिटिश क्राउन के इशारे पर अच्छा जो बोर्ड ओफ कंड्रोल है उसका पूरा पूरा अधिकार किस पर था गवर्नर जनरल पर और उसकी परिशद पर पहले गवर्नर जनरल की परिशद में चार सदेश्य एवं गवर्नर जनरल स्वेम हुआ करते थे लेकिन अभी जो उनकी परिशद थी उसमें एक सदेश्य को एहम भूमी का दी गई यानि कि एक गवर्नर जनरल दूसरा कमांडर इन चीफ और तीन सदेश्य अन्य रखे गई और गवर्नर जनरल को सरोपरी माना गया युद के समय गवर्नर जनरल और कमांडर चीफ का संयुक्त फैसला ही एहम भूमी का निपाता सुप्रिम कोट को जो सभी दिवानी मामले थे उनके उपर अधिकार दिया गया और जो गवर्नर जनरल है उन्हें जो सुप्रिम कोट थी उसके अधिकार चेतर से बाहर रखा गया तो इस सतर पर बड़े पैमाई पर बदला हुए बोर्ड ओफ डारेक्टर्स थे वो अब केवल व्यापारिक गती वीदियो पर ही कंट्रोल रख सकते थे उनका राजनेतिक और आर्टिक द्रिष्टी से जो प्रभाव था वो खतम हो चुका था अब प्रभाव किसके कंट्र के हाथ में आ गया था तो इससे ब्रीटेन का भारत में दोरा शाशन लगू हुआ एक तो बोर्ड ओफ डारेक्टर की वो जैसे जिनोंने व्यापार की उपर कंट्रोल किया और दूसरा बोर्ड ओफ कंट्रोल की जिनोंने राजनेतिक और आर्थिक और शेनिया रूप से भा लेबर पारिटी की है तो आप कमेंट सेक्षन करके बताएं आज 2021 में वहाँ पर किसकी सरकार है कंजर्वेटिव की है फिर लेबर पारिटी की है और अगर आपको हमारे दर बनाएगी वीडियो अच्छे लगरी तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें और आप अगर कोई नए टोपिक पर वीडियो चाहते हैं तो भी कमेंट कर सकते हैं बिल्कुल उस टोपिक पर वीडियो बनाई जाएगी और मैं आपको बार बार फोटो इसी लिए दिखा रहा हूं ताकि आप अच्छे से नोट कर सकें बन्यवाद शेय टून टून विद मे ए बन्यवाद शेय टून विद मे पर फुर्द लास्टिस